इन दिनों सोशल मीडिया पर बागेश्वर धाम के बाबा धीरेन्द्र कृष्ण महाराज के उपाय और चमत्कारों की चारों तरफ चर्चा है। उनके चमत्कार देखकर लोगों को विश्वास नहीं हो पा रहा है। बागेश्वर धाम महाराज धीरेन्द्र कृष्ण महाराज के सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में प्रशंसक हैं। इतना ही नहीं, विदेशों में भी उनकी फैन फॉलोइंग तेजी से बढ़ रही है। dhirendra Krishna Shastri के फैंस उनके दरबार के वीडियो सोशल मीडिया में पोस्ट हो रहे हैं। उनके दर्शन के लिए भक्तों का तांता लगा रहता है, जिनके कारण पंडित dhirendra Krishna Shastri को दरबार रात में भी लगाना पड़ता है। बता दें कि बागेश्वर धाम महाराज के दरबार में सैकड़ों लोगों की भीड़ जुटती है। उनके प्रशंसक बताते हैं कि पंडित जी अपने दरबार में किसी भी अनजान व्यक्ति को बुलाते हैं। जब तक वह उनके करीब पहुंचता है, पंडित महाराज उस व्यक्ति का नाम, उसका पता एक पर्चे में लिख लेते हैं। लोग इस बात से हैरान हैं कि जब कोई इतना दूर से आया है जिसके बारे में पंडित जी को कुछ नहीं पता, वो कैसे एक पर्चे से एक व्यक्ति के बारे में इतना सब पता कर सकते हैं। उस व्यक्ति की परेशानियों को बता देते हैं, उसका जीवन काल कैसे बीता ये भी उन्हें पता होता है। वह उनके पिता, उनके बेटे के बारे में पूरी जानकारी बता देते हैं। महाराज अपने प्रशंसकों की परेशानियों का निवारण भी बताते हैं। वीडियो वायरल होने के बाद लोग अचंभित हैं कि कोई किसी के बारे में इतना कैसे जान सकता। बागेश्वर धाम महाराज के दरबार में हर दिन सैकड़ों की संख्या में लोग पहुंचते हैं। बागेश्वर धाम महाराज के दरबार में हर दिन सैकड़ों की संख्या में लोग पहुंच रहे हैं। भक्त और प्रशंसक बताते हैं कि महाराज के पास अर्जी किस्मत से लगती है और इसके लिए कई दिनों का इंतजार भी करना पड़ता है। इतना ही नहीं, देश विदेश के भी भक्त लोग उनसे मिलने पहुंच रहे हैं। महाराज धीरेन्द्र कृष्ण महाराज अपनी रामकथा और दिव्य दरबार को लेकर चर्चा में बने हुए हैं।
ऐसे ही बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए JT news only truth और सब्सक्राइब करें हमारा YouTube news channel JT news only truth.